नमस्कार, Hot Topic में आपका स्वागत है। मैं हूं अखिलेश शर्मा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अमेरिका दौरे के समय भारत के अंदरूनी हालात पर अपनी विवादास्पद टिप्पणी के कारण पूर्व राष्ट्रपति बराक ओबामा की अब जमकर आलोचना की जा रही है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन के बाद अब रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और शहरी विकास मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने भी ओबामा को आड़े हाथों लिया है। केवल इतना ही नहीं, अमेरिका के धार्मिक स्वतंत्रता आयोग के पूर्व अध्यक्ष जॉनी मूर ने भी ओबामा की टिप्पणियों की आलोचना की है। सबसे पहले बताते हैं कि ओबामा ने आखिर ऐसा क्या कह दिया था जिसके चलते उनकी तीखी आलोचना हो रही है। दरअसल सीएनएन को दिए इंटरव्यू में ओबामा ने कहा था कि अगर मेरी मोदी से बातचीत होती है, जिन्हें मैं काफी अच्छे तरह से जानता हूं, तो मेरे तर्क का एक हिस्सा यह भी होता कि अगर आप भारत में जातीय अल्पसंख्यकों के अधिकारों की रक्षा नहीं करते हैं तो इस बात की प्रबल आशंका है कि एक पॉइंट पर भारत अलग-थलग होने लगेगा। हमने देखा है कि जब आपके अंदर इस प्रकार के बड़े आंतरिक संघर्ष होने लगते हैं तो क्या होता है। अगर ऐसा हुआ तो यह भारत के हितों के विपरीत होगा। यह बात इन्होंने सीएनएन को दिए इंटरव्यू में कही थी। लेकिन कल बीजेपी मुख्यालय पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब पूछा गया तो वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने बराक ओबामा को जवाब दिया। उन्होंने ओबामा को याद दिलाया कि जब वो राष्ट्रपति थे तब छह मुस्लिम देशों पर बमबारी की गई थी। वित्त मंत्री ने यह भी कहा था कि ओबामा की टिप्पणियों के पीछे विपक्ष है, जिसे लगता है कि वह देश में पीएम मोदी को नहीं हरा सकता, इसीलिए वो इस तरह की बहस में शामिल हो जाता है।
भारत के रिलीजियस टॉलरेंस के ऊपर एक यूएससीआईआरएफ है, उनके कमेंट्स आ जाता है, राष्ट्रपति जी ने कुछ बातें बोल रहे हैं, जहां शायद छह देशों के खिलाफ जहां मुस्लिम पॉपुलेशन डोमिनेंट है, बॉम्बिंग हुई उन्हीं के कालों में, सीरिया से लेकर के यमन के लेकर के सऊदी के लेकर के इराक इराक के लेकर के बॉम्बिंग नहीं हुआ। ऐसे जब कंट्रीज उनके अपनी तरफ से उनके राजनीतिक निर्णय के बारे में वो करते हैं, भारत के खिलाफ एलिगेशन डालने में कहाँ उसको सुनने वाले लोग भी भरोसा रखेंगे। इसीलिए मैं मानती हूँ ये सब हमारे विपक्ष भी बाहर जाकर के बात करने के समय भारत के हित में नहीं बात करते हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री मोदी जी को वो डिफीट कर नहीं पाएंगे, ऐसे लोगों को उछालते हैं और वो भी इनके इनके कारण इस बहस में शामिल हो जाते हैं बिना ग्राउंड लेवल डिटेल्स को लेते हुए।
उधर रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज जम्मू में थे। उन्होंने कहा कि ओबामा को ऐसा नहीं बोलना चाहिए था। भारत के बारे में कुछ लोगों ने दुनिया भर में धारणा बनाने की कोशिश की है, लेकिन उन्हें तो अपने हिसाब से सोचना चाहिए।
आपको मैं समझता हूं कि यह बात नहीं भूलनी चाहिए कि दुनिया का अकेला देश ये भारत है, जहां के रहने वाले ऋषियों और मनीषियों ने भारत की सीमा में ही रहने वाले लोगों को अपने परिवार का सदस्य नहीं माना, बल्कि सारी विश्व की धरा पर रहने वाले लोगों को अपने परिवार का सदस्य मानते हुए वसुधैव कुटुंबकम का संदेश दिया। भारत के सेकुलर कैरेक्टर को समझने की लोगों को कोशिश करनी चाहिए। मैं दावे के साथ कह, कह सकता हूं, मुस्लिम कंट्री में भी इस्लाम के जो 72 सेक्ट्स होते हैं, बहत्तर जो फिरके होते हैं, मुस्लिम कंट्रीज में भी नहीं मिलेंगे। यदि मिलेंगे तो केवल और केवल भारत में मिलेंगे और कहीं नहीं मिलेंगे।
श्री शाहनवाज हुसैन जी।
माने कुछ कुछ एक परसेप्शन सारी दुनिया में बनाने की कुछ ताकतों ने कोशिश की है, उसी आधार पर शायद लोगों की धारणा बनी होगी। उनको अपने बारे में भी सोचना चाहिए कितनी मुस्लिम कंट्रीज के ऊपर उन्होंने अटैक किया है, आप अच्छी तरह जानते हैं।
तो यहाँ पर यह बताना जरूरी है कि चाहे राजनाथ सिंह हो चाहे निर्मला सीतारमण, दोनों ही वरिष्ठ मंत्री कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी के सदस्य भी हैं। तो आप इससे अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह से ओबामा को जवाब दिया गया है। और ओबामा के बयान पर जब विपक्ष ने सरकार को घेरने की कोशिश की तो तीसरे मंत्री शहरी विकास मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने विपक्ष को आपातकाल की याद दिलाई और पलटवार किया।
जहां तक माइनॉरिटीज की बात है, हमारे बीच में कुछ ऐसे लोग हैं, एक युवा नेता है, जब भी वो बाहर तो बहुत ट्रैवल करते हैं, पर अभी रिसेंटली जैसे ही वो बाहर पहुंचते हैं उनको भारत के अंदर डेमोक्रेसी की और माइनॉरिटीज की चिंता होनी शुरू हो जाती है। तो मैंने याद करवाया, डेमोक्रेसी हमारे यहाँ बहुत वाइब्रेंट है, बहुत मजबूत है और हमारे इतिहास में एक ही ओकेजन थी when democracy was under threat, जब युवा नेता की ग्रैंड मदर प्रधानमंत्री थी। तो minorities are as safe here in India as in everywhere. जहां तक आप बात करिए किसी बाहर के देश में इन्हीं इन्हीं लोगों की बात सुन के minority rights etcetera, people should look at the mirror and turn inwards.
और ओबामा को अमेरिका में भी जवाब मिल रहा है। अमेरिकी धार्मिक स्वतंत्रता आयोग के पूर्व प्रमुख जॉनी मूर ने ओबामा को नसीहत दी और कहा कि उन्हें अपनी ऊर्जा भारत की आलोचना के बजाय भारत की तारीफ करने में लगानी चाहिए।
The former president should spend uh, spend his energy uh, complimenting India uh, more than more than criticizing uh, India. India is the most diverse country in human history. It's not a perfect country, just like the United States is not a perfect country, uh, but its diversity is its strength, and we should be complimenting uh, the largest democracy in the world every chance that we can that, that we have.
और गौरतलब है कि अमेरिका से स्वदेश आते समय पीएम नरेंद्र मोदी मिस्र भी गए थे और पीएम मोदी का वहां पर जमकर स्वागत किया गया। प्रधानमंत्री मोदी अपने मिस्र के दौरे में 11वीं सदी की अल हाकिम मस्जिद भी गए थे। इस मस्जिद का जीर्णोद्धार भारत के दाऊदी बोहरा समुदाय की मदद से किया गया है। अल हाकिम मस्जिद का निर्माण 1012 में किया गया था। अल हाकिम मस्जिद मिस्र की राजधानी काहिरा की चौथी सबसे पुरानी मस्जिद है। यही नहीं, मिस्र ने उन्हें अपने सबसे बड़े नागरिक सम्मान ऑर्डर ऑफ नाइल से भी सम्मानित किया है। और ऐसा नहीं कि पहली बार पीएम नरेंद्र मोदी अपने विदेशी दौरे में किसी मस्जिद में गए हों। 2015 में जब पीएम नरेंद्र मोदी संयुक्त अरब अमीरात के दौरे पर थे तो वहां की जो शेख जायद मस्जिद है वहां का भी दौरा पीएम नरेंद्र मोदी ने किया था। ये 2015 की आप तस्वीर देख सकते हैं शेख जायद मस्जिद की। 2018 में मस्कट की सुल्तान काबूस मस्जिद भी देख करके पीएम नरेंद्र मोदी आए थे और 2018 में ही सिंगापुर की चूलिया मस्जिद भी पीएम नरेंद्र मोदी गए थे। 2018 में ही इंडोनेशिया में जकार्ता की इस्तिकलाल मस्जिद भी पीएम नरेंद्र मोदी ने उनका दौरा किया था। और इसी दौरान जब मिस्र की यात्रा की थी तो मिस्र के ग्रैंड मुफ्ती से भी पीएम नरेंद्र मोदी की मुलाकात हुई है। आपको बताएं कि डॉक्टर शौकी इब्राहिम अब्दुल करीम से काहिरा में पीएम नरेंद्र मोदी की मुलाकात हुई है इस यात्रा के दौरान। और मुफ्ती ने भारत जैसे बड़े देश में मोदी के नेतृत्व की जमकर तारीफ की थी। समावेशिता और बहुलवाद को बढ़ावा देने के लिए पीएम मोदी के नेतृत्व की उन्होंने तारीफ की थी। और पीएम मोदी ने इस तरह की नीतियां बनाई हैं कि सभी समुदाय मिलकर रहें, ये बात भी ग्रैंड मुफ्ती की ओर से कही गई थी। और आपको ये भी बता दें कि पिछले 9 वर्षों में भारत के अंतर्राष्ट्रीय संबंध बेहद मजबूत हुए हैं। खास बात यह कि मुस्लिम देशों से भी भारत की मित्रता प्रगाढ़ हुई है। इसमें महत्वपूर्ण बात यह कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को 13 देशों ने अब तक अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से नवाजा है और इनमें कई मुस्लिम देश हैं। आपको बता दें कि बहरीन, वहां से भी पीएम नरेंद्र मोदी को सम्मान मिला है। मालदीव, वहां से सम्मान मिला है। संयुक्त अरब अमीरात, फलस्तीन, अफगानिस्तान, सऊदी अरब और अब मिस्र ने भी अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से पीएम नरेंद्र मोदी को सम्मानित किया है। तो आपको बता दें कि 13 में से 7 जो हैं वो मुस्लिम देश है जिन्होंने कि पीएम नरेंद्र मोदी को अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया है। और ये जो पूरा विवाद हुआ था, इसी दौरान अमेरिका में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान भी पीएम नरेंद्र मोदी से भारत में मुसलमानों की सुरक्षा से जुड़ा सवाल किया गया था, जिस पर पीएम मोदी ने कहा था कि लोकतंत्र हमारी रगों में है, लोकतंत्र को हम जीते हैं, हमारा संविधान और हमारी सरकार, और हमने सिद्ध किया है कि डेमोक्रेसी कैन डिलीवर। जब मैं डिलीवरी कहता हूं तो तब जाति, पंथ, धर्म किसी भी तरह के भेदभाव की वहां पर जगह नहीं होती। आइए सुन लेते हैं।
भारत और अमेरिका दोनों के डीएनए में लोकतंत्र है।
लोकतंत्र हमारा स्पिरिट है, लोकतंत्र हमारे रगों में है, लोकतंत्र को हम जीते हैं और हमारा संविधान और हमारी सरकार और हमने सिद्ध किया है डेमोक्रेसी कैन डिलीवर। और जब मैं डिलीवर कहता हूं तब कास्ट, क्रीड, रिलीजन, जेंडर, किसी भी भेदभाव को वहां जगह नहीं होती है। भारत सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, उन मूलभूत सिद्धांतों को लेकर के, और इसलिए हम चलते हैं।
अमेरिका और मिस्र का छह दिन का ऐतिहासिक दौरा पूरा करके पीएम नरेंद्र मोदी पिछली रात दिल्ली वापस आए। बीजेपी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के इस दौरे को देश के लिए एक बड़ी उपलब्धि बताया है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि जिस तरह अमेरिकी संसद कांग्रेस के संयुक्त सत्र में प्रधानमंत्री का वहां के सभी सांसदों ने खड़े होकर स्वागत किया, उससे हर भारतीय को गर्व होना चाहिए। अश्विनी वैष्णव ने कहा कि प्रधानमंत्री के दौरे से साबित हो गया है कि भारत दुनिया के लिए कितना महत्वपूर्ण देश है और अमेरिका भारत के साथ बराबरी का व्यवहार कर रहा है।
दुनिया में जो वर्ल्ड ऑर्डर है उस वर्ल्ड ऑर्डर में अमेरिका की एक अलग वजूद है। ऐसे देश ने आज भारत को एक बराबर के पार्टनर ऑफ इक्वल पार्टनर वाली जो भावना के साथ एक्सेप्ट किया है। एक जो इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी मोदी जी ने पिछले नौ वर्षों में रखी, जिसमें राष्ट्र हित को सबसे इंपॉर्टेंस, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंस रखी। हर भारतीय का सीना गर्व से चौड़ा हो जाता है जब हम देखते हैं कि व्हाइट हाउस के लॉन्स सभी भारतीयों के लिए खोले गए। जब हम देखते हैं कि प्रधानमंत्री जी के यूएस कांग्रेस के जॉइंट सेशन में एक जेन्युइन स्टैंडिंग ओवेशन बार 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 होता है।
तो Hot Topic में इतना ही। नमस्कार।